विडियो कंटेंट दिखाने वाली कंपनी यूट्यूब की CEO सुसान मोजिकी ने अपने पत सेफ्टीफा दे दिया है और उनकी जगह अब नील मोहन पदभार समालेंगे Google की पेरिंट कंपनी Alphabet Inc. ने ये जानकारी दी है मिनिया रिपोर्ट्स के मताबिक सुसान ने इस्तिफा परिवार और स्वास्ति की वज़े से दिया है वोजिकी ने बताया कि वो अपने परिवार के साथ ज़्यादा समय बिताना चाहती है वो अपनी सेहत और व्यक्तिगत जीवन पर ध्यान देना चाहती है अब हम आपको यूट्यूब के नए CEO नील मोहन के बारे में बताते हैं नील के करियर की शुरुआत ग्लोर 5 टेक्निकल सपोर्ट से हुई थी यहां उनको साथ हजार डॉलर वेतन मिलता था साल 2008 में नील गूगल में उस समय शामिल हुए थे जब उनकी पुरानी कंपनी डेबल क्लिक को गूगल ने खरी दिया था नील मोहन फिलाल यूट्यूब के चीफ प्रोडक्ट ऑफिसर है वो नवंबर 2015 में यूट्यूब के साथ जुड़े थे नील मोहन की प्रोफाइल के मताबिक उन्होंने स्टेंट फॉर्ड यूट्यूबरस्टी से एंबिये किया हुआ है और उन्होंने अपनी करियर की शुगात एक्सचेनर कंपनी के साथ की थी